नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं पवाड़ के फ़ायदों के बारे में। पवाड़ एक बेहद ही गुणकारी औषधि है, बहुत ही आसानी से मिल जाती है। इसको हम सभी चक्रमर्द या फिर चिरोटा के नाम से भी जानते हैं। यह मुख्यतः वर्षा ऋतु की पहली फुहार पड़ते ही उग आती है, खुद ही निकल आती है और गर्मी के दिनों में जो जो जगह सूख करके खाली हो जाती है वह घास और पवाड़ के पौधे से भरकर हरी भरी हो जाती है। इसके पत्ते अठन्नी के आकार के और तीन जोड़े वाले होते हैं। इसकी फलियां पतली एवं गोल होती हैं। चक्रमर्द को उगाने के लिए विशेष प्रकार की जलवायु या मिट्टी की आवश्यकता नहीं होती है। यह हर जगह खुद ब खुद उगाती है और मेथी के पत्तों जैसे ही इसके पत्ते होते हैं देखने में। इससे मिलता जुलता एक और पौधा होता है जिसे कासमर्द या कसौंदी कहते हैं। यह पौधा चक्रमर्द से थोड़ा छोटा होता है और इसकी फलियां पतली एवं गोल होती हैं। यह खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी होता है, इसीलिए इसे कसमर्द यानी कि कांस खांसी का शत्रु कहा जाता है। बहुत ही अच्छी औषधि है। इसकी खेती के लिए न तो पूंजी की आवश्यकता होती है, न किसी प्रकार की लागत आती है। चक्रमर्द को उगाने के लिए इसके बीजों को खेत में बिखेर देना ही काफ़ी होता है। ये बहुत ही अच्छी औषधि के रूप में कार्य करती है। आइए आज हम सभी जानते हैं इसके गुणों के बारे में, लाभों के बारे में। जी हाँ, दाद, खाज और खुजली की समस्या हो तो चिरोटा के बीजों को पानी में कुचल करके रोगग्रस्त अंग पर लगा दीजिए, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। इसके अलावा किसी को अगर फोड़ा हुआ हो तो आपको चिरोटा के पत्तों को पीस करके उस पर लेप लगा देना है, आपका फोड़ा शांत हो जाएगा। दुधिया, कमर दर्द, चकवड़ से फोड़ा फुंसी, खांसी, दमा और प्रसूति की बीमारी के लिए अड़ूसा रामबाण दवा के रूप में कार्य करती है। कुष्ठ रोग दूर करने में सहायक, मेमोरी पावर को बढ़ाती है। ये बहुत ही अच्छी औषधि है। जी हाँ, अगर किसी को पीलिया हो गया हो, डांग गुजरात के हर्बल जानकार कहते हैं कि इसकी पत्तियों और बीजों का काढ़ा रोगी को देते रहिए, आपको अवश्य लाभ होगा। लगभग 50 ग्राम पत्तियों को दो कप पानी में उबाला जाता है। जब पानी एक कप शेष बच जाता है तो इसे छानकर रोगी को दिया जाता है। माना जाता है कि पीलिया जल्दी ही इससे ठीक हो जाता है। पत्तियों के काढ़े को दांतों पर लगाइए और इसी काढ़े से कुल्ला कीजिए। इससे दांतों की समस्या जैसे कि दांतों का दर्द, मसूड़ों से खून आना, ये सारी शिकायतें अपने आप दूर हो जाती हैं। लगभग 10 ग्राम बीजों को एक कप पानी में उबाल लीजिए, काढ़ा तैयार कीजिए और बच्चों को दीजिए। इससे पेट के कृमि मर जाएंगे और शौच आसानी से बाहर निकलेगा, यानी कि कब्ज की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा ये खेती में भी प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका प्रयोग सामान्यतः हरी खाद के रूप में किया जाता है। इसमें नाइट्रोजन, पोटाश, प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में होता है, या फिर इसको खेतों में जला करके भी लोग इसका उपयोग करते हैं। बहुत ही गुणकारी औषधि है। इसके अलावा शीरशूल में ये बहुत ही गुणकारी है। इसके बीजों को नींबू में पीस करके सिर दर्द पर लगाना चाहिए। आधा शीशी के दर्द पर बीजों का नस्य भी लाभ करता है। वात रोग यानी कि किसी के जोड़ों में दर्द हो तो वात रोगों में सरसों के तेल में चकवड़ के पत्तों का शाक भून करके खिलाइए, लेकिन ध्यान रहे कि इसे अधिक खाने से दस्त होने लगेगा, इसीलिए इसकी मात्रा कम होनी चाहिए, तो आपके लिए ये लाभकारी सिद्ध होगा। जी हाँ, इसके अलावा लगभग 10 ग्राम बीजों को एक कप पानी में उबाल करके काढ़ा तैयार करके बच्चों को दीजिए, पेट के कीड़े मर जाएंगे और शौच खुल कर करके आएगा, यानी कि कब्ज की शिकायत नहीं रह जाएगी। बहुत ही गुणकारी औषधि है चकवड़। इसके अलावा कोई अगर बवासीर से परेशान है तो उसे पत्तियों और बीजों को कुचल करके पेस्ट तैयार कर लेना चाहिए और लेप लगाना चाहिए। इससे बवासीर रोग से निपटने में बहुत ही आसानी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चकवड़ के फ़ायदों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।